नमस्कार दोस्तों, मैं Uday Verma V N K D study portal के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम सब डेली सुबह दस बजे अरिहंत पब्लिकेशन के बुक gram samaj evm vikas से पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ते हैं। देखिए आज प्रैक्टिस सेट यह छः है, इससे पहले हम सब पांच प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। यदि आप सब वह वीडियो नहीं देखे हैं और देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से आप लोग जाकर देख लीजिएगा। और इसका पीडीएफ आप लोगों को Telegram चैनल पर मिल जाएगा, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए हम सब शुरू करते हैं। देखिए आज का पहला प्रश्न दिया है दिया है कि आयुष्मान भारत यानी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत प्रति परिवार प्रति वर्ष कितनी राशि की स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराई जा रही है? ढाई लाख रुपए की, कि तीन लाख रुपए की, कि पाँच लाख रुपए की, कि साढ़े सात लाख रुपए की। देखिए पहले का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आयुष्मान भारत यानी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत प्रति परिवार प्रति वर्ष जो है पाँच लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराई जा रही है। तो देखिए पहले का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दिया है कि आज समाजशास्त्र में सांख्यिकी का प्रयोग दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। इसकी समाजशास्त्रीय उपयोगिता निम्नलिखित में से किन तथ्यों द्वारा स्पष्ट की जा सकती है? संख्यात्मक स्वरूप से, कि व्यक्तिगत ज्ञान से, कि सत्संबंध से, कि ये सभी। देखिए दूसरे का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, तो यहाँ पर जो होगा इसका डी जो है सही होगा। अगला देखिए दिया है कि तीसरा प्रश्न, संस्कृति के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? देखिए ऑप्शन नंबर ए दिया है संस्कृति मानव निर्मित है, बी दिया है संस्कृति सीखा हुआ व्यवहार है, सी दिया है संस्कृति आनुवंशिकता से हस्तांतरित होती है, और देखिए डी दिया कि संस्कृति समूह के लिए आदर्श होती है। देखिए तीसरे का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो यहाँ पर देखिए जो संस्कृति के बारे में जो असत्य कथन है वह ऑप्शन नंबर सी है, संस्कृति आनुवंशिकता से हस्तांतरित होती है। देखिए ये असत्य दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। देखिए अगला दिया है दिया है कि सामाजिक शोध की गुणात्मक विधि। ऑप्शन नंबर देखिए ए दिया है शोध के संदर्भ में केवल गुणों को महत्व देती है, बी दिया है अध्ययनरत इकाइयों का वर्णन मात्र करती है, सी दिया है सामाजिक शोध के विषय के संबंध में वर्तमान परिस्थिति की विवेचना करती है, डी दिया उपरोक्त सभी। तो देखिए चौथे का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। तो सामाजिक शोध की गुणात्मक विधि जो है यह सभी है, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा, उपरोक्त सभी। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर पाँच है, शहर को परिभाषित करने का सर्वप्रमुख मानक क्या है? देखिए ऑप्शन नंबर ए दिया है आबादी का घनत्व, बी दिया है गैर कृषि कार्यकलापों में संलग्न लोगों का ऊंचा प्रतिशत, सी दिया है ऊंची साक्षरता दर, डी दिया है मलिन बस्तियों की विद्यमानता। तो देखिए पाँच का जो होगा वह ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो शहर को परिभाषित करने का जो सर्वप्रमुख मानक यही है कि गैर कृषि कार्यकलापों में संलग्न लोगों का ऊंचा प्रतिशत। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बीस का सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर देखिए छह दिया है, पोषण अभियान दो हज़ार अठारह का लक्ष्य क्या है? देखिए ऑप्शन नंबर ए दिया है आशा कार्यकर्ता को सशक्त करना, बी दिया है बच्चों महिलाओं व स्तनपान कराने वाली महिला का पोषण सुधारना, सी दिया है आंगनबाड़ी केंद्रों को मजबूत बनाना, डी दिया है टीकाकरण को बढ़ावा देना। देखिए छह का जो होगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो पोषण अभियान दो हज़ार अठारह का जो लक्ष्य है यही है कि बच्चों महिलाओं व स्तनपान कराने वाली महिला का पोषण सुधारना है। तो ऑप्शन नंबर देखिए छह का जो होगा बी सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर सात है, निम्न में कौन सा ग्रामीण संपत्ति का अधिक आधार होता है? उत्तराधिकार की विवाह, महाजनों के पास की संपत्ति की उपरोक्त सभी। तो देखिए यहाँ पर सात का जो होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो देखिए ग्रामीण संपत्ति का जो आधार होता है उत्तराधिकार से भी होता है, विवाह से भी होता है, महाजनों के पास की संपत्ति से भी होता है, यानी ऑप्शन नंबर देखिए डी सही होगा, उपरोक्त सभी। अगला देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर आठ दिया है, ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि कार्यों के लिए ब्याज पर ऋण कौन प्रदान करता है? पुरोहित करता है कि ग्रामीण महाजन करता है कि सेवक करता है कि कारीगर करता है? देखिए आठ का जो होगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि कार्यों के लिए ब्याज पर ऋण जो प्रदान करता है ग्रामीण महाजन करता है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी जो होगा सही होगा। दोस्तों यदि आप डेली सुबह दस बजे gramin parivesh का प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दीजिए।
अगला देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर नौ दिया है, एग्री उड़ान योजना का उद्देश्य क्या है। देखिए आप लोगों के सिलेबस में जो है योजना से काफ़ी प्रश्न पूछे जाएंगे, इसमें जितना भी योजना आ रहा है उन सभी को आप ध्यान से पढ़िए। देखिए पूछा है कि एग्री उड़ान योजना का उद्देश्य क्या है। ऑप्शन नंबर ए दिया है किसानों को बिजनेस स्किल्स से लैस करना, बी दिया है छात्रों को रोजगार देना, सी दिया है सिंचाई क्षमता को बढ़ावा देना और देखिए डी दिया है स्वच्छता को बढ़ावा देना। नौ का देखिए ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो एग्री उड़ान योजना का जो उद्देश्य है वह किसानों को बिजनेस स्किल्स से लैस करना है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए जो होगा सही होगा। देखिए अगला दिया है प्रश्न नंबर दस, भारत सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों को खुले में शौच से मुक्त की घोषणा कब की गई? दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को, कि पच्चीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को, कि पच्चीस नवंबर दो हज़ार नौ को, कि पाँच मार्च दो हज़ार बीस को। देखिए दस का जो होगा वह ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। तो भारत सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों को खुले में शौच से मुक्त की घोषणा जो की गई वह दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को की गई, तो ऑप्शन नंबर इसका ए जो होगा सही होगा। अगला देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह दिया है, निम्न में कौन सी हरित क्रांति से उत्पन्न प्रमुख समस्या नहीं है? उत्पादन एवं उत्पादकता में वृद्धि, कि श्रम विस्थापन, पूंजीवादी कृषि को बढ़ावा, कि कुछ फसलों तक सीमित होना। देखिए ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो यहाँ पर हरित क्रांति से उत्पन्न जो प्रमुख समस्या देखिए यह नहीं है, उत्पादन एवं उत्पादकता में वृद्धि, तो ऑप्शन नंबर इसका ए जो होगा सही होगा। अगला देखते हैं हम सब, देखिए अगला प्रश्न दिया है, निम्न में कौन सी दूध देने वाली गायों की प्रमुख नस्ल नहीं है? आपको देखिए गाय की नस्ल बताना है, सिंधी की सेवनी की कांकरेज की मेहसाना। बारह का देखिए ऑप्शन नंबर जो होगा डी सही होगा। तो यहाँ पर देखिए मेहसाना जो गाय की नस्ल है यह दूध देने वाली गायों की प्रमुख नस्ल नहीं है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए डी सही होगा। अगला देखते हैं, देखिए इसने पूछा था कि कौन सी दूध देने वाली गाय की प्रमुख नस्ल नहीं है, तो यहाँ पर देखिए मेहसाना जो है यह नहीं है। अगला देखिए प्रश्न दिया है, प्रश्न नंबर तेरह है, निम्न में से किसको लोकतंत्र की पाठशाला कहा जाता है? केंद्र सरकार को, कि राज्य सरकार को, कि स्थानीय स्वायत्त शासन संस्थाओं को, कि उपरोक्त में से किसी को नहीं। देखिए तेरह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो यहाँ पर स्थानीय स्वायत्त शासन संस्थाओं को जो है लोकतंत्र की पाठशाला कहा जाता है, ऑप्शन नंबर इसका सी जो होगा सही होगा।
दोस्तों यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जरूर लाइक कर दीजिए। देखिए अगला दिया है प्रश्न नंबर चौदह है, तहसीलदार का प्रमुख कार्य क्या है? ऋण वितरण करना है कि जनगणना तथा राशन वितरण करना है कि भू राजस्व प्रशासन का संचालन करना है कि उपरोक्त सभी। देखिए चौदह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो तहसीलदार का जो मुख्य कार्य है वह देखिए यही है कि भू राजस्व प्रशासन का संचालन करना, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। अगला देखते हैं हम सब। देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह दिया है, राजस्व प्रशासन का निम्नतम पद कौन सा है? तहसीलदार है कि भू अभिलेख निरीक्षक है कि कानूनगो है कि पटवारी है? देखिए पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। राजस्व प्रशासन का निम्नतम पद जो होता है वह पटवारी या लेखपाल होता है, तो देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। देखिए यदि हम नीचे से देखें तो सबसे पहले लेखपाल होता है, तब कानूनगो, तब नायब तहसीलदार, तब तहसीलदार, तब एस डी एम, तब जिलाधिकारी होते हैं। इसे भी याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला देखते हैं हम सब प्रश्न नंबर सोलह दिया है, भूमापन के दौरान एक जरीब की लंबाई पूरी हो जाने की अस्थायी निशानी के रूप में जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है वह क्या कहलाता है? राड कहलाता है कि जरीब कहलाता है कि झंडा कहलाता है कि सुआ कहलाता है? देखिए सोलह का डी यहाँ पर होगा, तो देखिए वह सुआ कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। अगला देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर सत्रह है, राष्ट्रीय भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम का संबंध किससे है? राजस्व प्रशासन से है कि भूदान से है कि भूमि सुधार से है कि डिजिटल कार्यक्रम से है? देखिए सत्रह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो राष्ट्रीय भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम का जो संबंध है वह भूमि सुधार से है, तो सत्रह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला देखते हैं, देखिए अगला प्रश्न दिया है, पंजाब, हिमाचल प्रदेश तथा हरियाणा में निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग भू क्षेत्रफल के मापन हेतु किया जाता है? मुरब्बा का कि लेचा का कि गुंठा का कि धूर का? अठारह का देखिए ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो यहाँ पर देखिए मुरब्बा का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए जो होगा सही होगा। अगला देखते हैं हम सब। देखिए प्रश्न नंबर उन्नीस दिया है, भारत में संपत्ति का अधिकार है एक, बताइए क्या है? मौलिक अधिकार है कि विधिक अधिकार है कि आर्थिक अधिकार है कि सामाजिक अधिकार है? देखिए उन्नीस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। भारत में संपत्ति का अधिकार जो है एक विधिक अधिकार है। देखिए कुल पहले मौलिक अधिकार सात से संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। देखिए अब यह विधिक अधिकार बन गया, यह मौलिक अधिकार नहीं है। वर्तमान में कुल छह मौलिक अधिकार हैं, इसे भी याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए भारत में संपत्ति का जो अधिकार है यह एक विधिक अधिकार है, तो इसे आप याद रखिएगा।
अगला देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर बीस है, उत्तर प्रदेश राज्य में चने का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? बहराइच में कि बांदा में कि हमीरपुर में कि मैनपुरी में? देखिए बीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो उत्तर प्रदेश राज्य में चने का सर्वाधिक उत्पादन जो होता है हमीरपुर में होता है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी जो होगा। यहाँ पर देखिए यह बीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला देखते हैं हम सब प्रश्न नंबर इक्कीस है, उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादन मंडी अधिनियम कब लाया गया? वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में कि वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में कि वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में कि वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में? देखिए इक्कीस का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। तो उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादन मंडी अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ में लाया गया, तो ऑप्शन नंबर इसका बीस होगा सही होगा। अगला देखते हैं हम सब, देखिए प्रश्न नंबर बाईस है, दिया है कि नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? सुल्तानपुर में कि इलाहाबाद में कि वाराणसी में कि फैजाबाद में? देखिए बाईस का जो होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। इसे देखिए याद रखिएगा, यह एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय जो अवस्थित है वह फैजाबाद में है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा सही होगा। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तेईस है, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितनी आबादी नगरीय है? बीस दशमलव पाँच प्रतिशत कि बाईस दशमलव तीन प्रतिशत कि पच्चीस दशमलव दो प्रतिशत कि अट्ठाईस दशमलव सात प्रतिशत। देखिए तेईस का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। तो यहाँ पर देखिए बाईस दशमलव तीन प्रतिशत जो यहाँ पर देखिए आबादी है उत्तर प्रदेश की, यह जो है नगरीय आबादी है, तो ऑप्शन नंबर इसका बीस सही होगा, बाईस दशमलव तीन प्रतिशत। अगला देखिए प्रश्न दिया है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में मलमल पर छपाई का कार्य गुणवत्तापूर्ण रूप से किया जाता है? लखनऊ में कि मथुरा में कि सोनभद्र में कि भदोही में? देखिए चौबीस का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। तो उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में मलमल पर छपाई का कार्य गुणवत्तापूर्ण रूप से किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर इसका देखिए बी जो होगा सही होगा। देखिए यहाँ पर मथुरा दिया है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस है, दिया है कि उत्तर प्रदेश में दस लाख या अधिक आबादी वाले वैधानिक नगरों की संख्या कितनी है? सात है कि आठ है कि दस है कि पंद्रह है? देखिए पच्चीस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो उत्तर प्रदेश में दस लाख या अधिक आबादी वाले वैधानिक नगरों की संख्या कुल सात है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही होगा।
तो दोस्तों आज का यह आखिरी प्रश्न था। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और दोस्तों यदि आप सामान्य हिंदी और यूपी जी का प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, वहां से आप लोग को, को इन दोनों विषयों का भी प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहां से देखिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।